हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th english का विस्टास बुक से जो दूसरा स्टोरी है The Tiger King, वो पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसके राइटर है Kalki। Kalki तो हो गया पेन नेम। इन राइटर का ओरिजिनल नेम जो है वो है रामास्वामी अय्यर कृष्णमूर्ति, ठीक है। पेन नेम का मीनिंग समझते हैं, मतलब अगर किसी राइटर को अपना ओरिजिनल नेम रिवील नहीं करना है तो वो एक, वो, वो एक नकली नाम रख लेते हैं, उस नकली नाम को ही पेन नेम कहते हैं, ठीक है, ताकि कोई उनको आइडेंटिफाई ना कर पाए, Kalki, ठीक है। तो फिलहाल के लिए आप इतना याद कर लीजिए कि इस स्टोरी के राइटर का नाम है Kalki, समझे। फिर आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे वन लिखा हुआ है। इस स्टोरी को पांच सब पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहले वन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए क्या लिखा हुआ है। लिखा है कि इस स्टोरी के जो मेन हीरो है ना वो है द महाराजा ऑफ प्रतिबंधपुरम। सबसे पहले तो समझिए ये जो ये स्टोरी है The Tiger King, ये कोई रियल स्टोरी नहीं है, एक फिक्टिशियस स्टोरी है, ठीक है, मनगढ़ंत कहानी है। और ये स्टोरी का जो सेटअप है वो कॉलोनियल पीरियड के टाइम पे किया हुआ है, मतलब जब ब्रिटिशर्स इंडिया पे रूल करते थे उस टाइम का ये स्टोरी का सेटअप है, ठीक है। मतलब अट-, लगभग अट-, 1857 से लेके एट, यहाँ पे रिवोल्ट हुआ था ना, फिर एट 1947 तक, इस टाइम पीरियड में ये स्टोरी सेटअप किया हुआ है, ठीक है। और रियल स्टोरी तो नहीं है। उसी तरीके से ये जो जगह का नाम लिखा हुआ है प्रतिबंधपुरम, ये एक स्टेट है। रियलिटी में कोई ऐसा नाम है, इस नाम का स्टेट को एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन ये मनगढ़ंत कहानी है तो ऐसे ही कोई एक मनगढ़ंत नाम यहाँ पर रख लिया गया है, ठीक है। तो ये स्टेट का जो रा-, महाराजा है वही इस स्टोरी के मेन हीरो है, समझे। ये महाराजा को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। ही मे बी आइडेंटिफाइड एज, देखिए बहुत सारा नाम इनको दिया गया है। ही इज हाईनेस जामेदार जनरल, इस नाम से भी इनको बुला सकते हैं, या फिर खिलेदार मेजर बोल के भी बुला सकते हैं इस महाराजा को, या फिर सता वैग्रह संहारी ये बोल के भी बुला सकते हैं, या फिर महाराजा धीराजा विश्व भुवन सम्राट, या फिर श्री जिलानी जंगजंग बहादुर, या फिर M A D, A C T C, C R C के, इतना इतना तरीके से इनको संबोधित कर सकते हैं, ठीक है, एड्रेस कर सकते हैं। लेकिन ये जो महाराजा है इसका सबसे फेमस नाम जो है वो, वो नाम है The Tiger King, ठीक है, जो कि हमारा इस स्टोरी का भी नाम है। अब कैसे नाम यह पड़ गया The Tiger King, क्या है इसके पीछे कहानी, वो हम जानेंगे डिटेल में। देखिए, I have come forward to tell you why he came to be known as Tiger King. यहाँ पे आई जो है वो एक नरेटर है इस स्टोरी के, हमारे राइटर Kalki जी, ठीक है। वो बोलते हैं कि हम यहाँ पे इसलिए आए हैं कि तम-, ताकि हम आपको बता पाए, अ, क्यों इस महाराजा को, प्रतिबंधपुरम के महाराजा को क्यों Tiger King बोल के बुलाते हैं, वो बताने के लिए हम यहाँ पे आए हैं, ठीक है।
और मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं है कि हम सिर्फ प्रिटेंडिंग टू एडवांस, कि हम ऐसा प्रिटेंड करें, ऐसा दिखा दिखावा करें कि हम आपको एक स्टोरी बता रहे हैं और बाद में इतना बोल के हम बिना कुछ बताए निकल जाए, ऐसा कुछ करने का मेरा कोई इंटेंशन नहीं है, ठीक है। यहाँ तक कि जो सुक्ता बॉम्बर है ना, वो भी मुझे इस काम को करने से नहीं रोक सकता है। स्टूका बॉम्बर, सॉरी, ठीक है, स्टूका बॉम्बर एक टाइप का एयरक्राफ्ट बॉम्बर है जो कि world war, second world war में यूज़ हुआ था, ठीक है। तो नरेटर यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर आप मुझे इस बम से मारने का कोशिश भी कीजिएगा ना, तो भी हम आज ये स्टोरी बिना बताए नहीं रुकने वाले, ठीक है। आज हम ये पूरा स्टोरी बता के ही जाएंगे। The Stuka if it likes can beat a hasty retreat from my story. अगर ये बॉम्बर को चाहे तो वो खुद ये मेरा स्टोरी छोड़ के भाग सकता है, लेकिन मैं ये स्टोरी को बिना पूरा ख़त्म किए नहीं भागूंगा यहाँ से, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से नरेटर यहाँ पे एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो ये जो लिखने का स्टाइल है ना, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में। यहाँ पे जो राइटर है वो क्या कर रहे हैं, यहाँ पे उनका लिखने का तरीका में क्या है, ह्यूमर है, ठीक है। आपको इस, ये स्टोरी पढ़ के काफ़ी हंसी भी आएगा और ये जो राइटर है वो कई जगह पे सटायर करते हुए मिलेंगे। सटायर मतलब आप किसी को हंसाते हंसाते किसी का मत, किसी के ऊपर व्यंग्य कस रहे हैं, ठीक है, मतलब किसी का मजाक उड़ा है, कोई सोशल मैसेज दे रहे हैं हंसाते हंसाते। जो हायर अथॉरिटी में लोग हैं, जैसे कि महाराजा हो गए, ठीक है, उनके बारे में कुछ ऐसा बात की है कि मतलब आपको हंसी भी आ गया और उनका कैरेक्टर भी थोड़ा क्रिटिसाइज हो गया, इस तरीके से। इस तरीके का लिखने का तरीका को बोलते हैं सटायर। तो ये स्टोरी जो, जो राइटिंग स्टाइल है राइटर का वो क्या है, सटायरिकल है विथ ह्यूमर, समझे कि नहीं। चलिए इतना बात आप याद रखिए अभी के लिए, आगे और बताएंगे। लिखा है कि स्टार्टिंग में ही ये बताना जरूरी है कि देखिए क्या लिखा है कि right at the start it is imperative to disclose a matter of vital importance about the tiger king. Tiger king के बारे में एक बहुत ज़रूरी बात बताना ज़रूरी है, ठीक है। लिखा हुआ है कि हर कोई जो इस महाराजा यानी the tiger king के बारे में पढ़ता है तो उसके अंदर एक नेचुरल, नेचुरल डिज़ायर पैदा होता है, उसके अंदर एक चाह पैदा होता है कि वो भी इस Tiger King से मिले, एक बार, एक बार मिलने का चाह पैदा होता है, वो भी फेस टू फेस मिलने का चाह पैदा होता है, ठीक है। लेकिन अफसोस का बात यह है कि ये चाह पूरा होने का कोई चांस नहीं है, there is no chance of its fulfilment, ठीक है। क्यों ये, क्यों ये, अ, मिलने का चाह पूरा नहीं हो सकता है? तो ऐसा इसलिए है, जैसे कि रामायण में हमने देखा, देखा था कि भरत जी जो थे वो राम जी को क्या बताते थे दशरथ के बारे में। तो भरत जी राम जी को इन्फॉर्म किए, किए थे कि पिताजी अब नहीं रहे, मतलब इन दोनों, इन दोनों तो भाई थे, ठीक है। इनके पिताजी का नाम था दशरथ, आपको प-, उम्मीद करते हैं आपको पता होगा, कोरोना में आपने देखा होगा रामायण। तो तो जैसे भरत जी राम जी को बताते हैं कि दशरथ जी अब नहीं रहे, उसी तरीके से Tiger King भी अब टाइगर Tiger King भी अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं, ठीक है। इन, मतलब in other words the tiger king is dead, tiger king मर चुके हैं। तो चूंकि Tiger King मर चुके हैं, इसलिए अगर आपके अंदर ये चाह अगर जन्म लेता है, नेचुरल डिज़ायर आपके अंदर अगर अराइज होता है कि इस Tiger King से मिला जाए एक बार, तो आपका ये डिज़ायर कभी भी फुलफिल नहीं होगा। बात तो गहराई समझेगी नहीं। चलिए आगे मूव करते हैं। The manner of his death is a matter of extraordinary interest. अब वो किस तरीके से मरे, उनका मौत कैसे हुआ, ये काफ़ी दिलचस्प कहानी है, ठीक है। It can be revealed only in the only at the end of the tale. वो कैसे मरे वो आपको स्टोरी के एंड, अंत में पता चलेगा, ठीक है। The most fantastic aspect of his demise was that as soon as he was born, astrologer had foretold that one day the Tiger King would actually have to die. सबसे फैंटास्टिक एस्पेक्ट क्या है उनके मौत का, वो ये है कि जैसे ही वो पैदा हुए थे ना, तो जो एस्ट्रोलॉजर्स है जो भविष्यवाणी करते हैं, उन्होंने पहले ये बता दिया कि एक दिन ना एक दिन इस Tiger King को मरना पड़ेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कौन सा भारी बात बोल दिया, ये तो लगभग सबको ही पता है कि जो अगर पैदा हो रहा है तो वो किस दिन किस दिन मरेगा ही, ठीक है। तो ऐसा कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये जो लाइन है इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, fantastic aspect of his demise. इस लाइन में क्या किया गया है कि कॉन्ट्रास्ट शो किया गया है। एक तरफ तो फैंटास्टिक बोला जा रहा है, फैंटास्टिक चीज़ किसी भी पॉजिटिव चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, है कि नहीं, बहुत ही अच्छा चीज़ हुआ है। फिर दूसरी तरफ यहाँ पे डिमाइज यानी मौत के बारे में बोला गया है, तो मौत कभी अच्छा नहीं होता है, ठीक है, मौत तो काफ़ी बुरा चीज़ है। तो यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट शो किया गया है इस लाइन में। बात अगर समझे कि नहीं। चलिए, तो इसके ऊपर क्वेश्चन आता है कि ये लाइन दे देंगे, बोलेंगे कौन सा लिटरेरी डिवाइस है इसमें, ऐसे करके क्वेश्चन आता है। ये सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से जाके आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। वेबसाइट आप उम्मीद करते हैं आपको पता ही होगा, W W W dot C B S E guidance web dot com, ठीक है, या फिर सिंपली गूगल में सर्च कर दीजिए the tiger king class twelve important question by C B S E guidance, आपको मिल जाएगा। खैर चलिए स्टोरी पे वापस आते हैं। देखिए इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ है, मतलब कोई ये बात बोल रहा है। The child will grow up to become the warrior of warriors, hero of heroes, champion of champions, but they bit their lips and swallowed hard. Uh, जो एस्ट्रोलॉजर्स आए हुए थे जब ये किंग का जन्म हुआ, ठीक है, the Tiger King का जब जन्म हुआ तो कई सारे एस्ट्रोलॉजर्स आए हुए थे, ठीक है। तो वो लोग बोल रहे थे कि ये जो बच्चा है ये योद्धाओं का योद्धा होगा, हीरो का हीरो होगा, चैंपियंस का चैंपियन, ठीक है, सब चैंपियन में ये एक चैंपियन बनेगा, सबसे महान होगा ये, ठीक है। लेकिन इतना बोलते बोलते वो रुक जाते हैं और अपने मतलब कुछ सॉलो करते हैं, थूक को अंदर घोटते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अब वो थोड़ा सा अनईजी फील कर रहे हैं, कुछ ऐसा चीज़ उन्हें पता चला जो वो उतना कंफर्टेबली बता नहीं पा रहे, ठीक है। क्या पता चला?
तो जब उन लोगों ने उनको फोर्स किया कि अरे एस्ट्रोलॉजर्स आप बताइए आगे क्या है, तो एस्ट्रोलॉजर्स बोलते हैं कि this is a secret which should not be revealed at all. ये एक सीक्रेट है जो कि बताना नहीं चाहिए, लेकिन चूंकि हमें फोर्स किया जा रहा है बताने के लिए तो हम बता रहे हैं कि ये जो बच्चा आज इस स्टार के नीचे, मतलब इस, अ, घड़ी में जो पैदा हुआ है, उसको एक दिन मरना पड़ेगा। ये बात एस्ट्रोलॉजर्स बताते हैं, ठीक है। वही बात फिर से कि ये जो पैदा हुआ है इसको मरना पड़ेगा, तो ये कौन सा अनोखा बात बता दिया। तो उसी समय क्या होता है कि एक बहुत ही चमत्कारी चीज़ होता है। वो जो बच्चा था जो उस समय में सिर्फ दस दिन, दस ईयर, टेन डे ओल्ड था सिर्फ, ठीक है, मतलब Tiger King उस समय सिर्फ दस दिन के हुए थे। तो ओल्ड जिलानी जंगजंग बहादुर, Tiger King को इस नाम से भी जानते हैं, आपको मालूम ही है। तो वो दस दिन का बच्चा बोल उठता है कि ओ वाइस प्रोफेट, प्रोफेट मतलब जो लोग भविष्यवाणी करते हैं, ठीक है, अरे समझदार प्रोफेट्स। तो आप सोच सकते हैं कि ये दस दिन का बच्चा बोल पा रहा है, तो इसी को यहाँ पे ग्रेट मिरेकल बोला गया है, समझे कि नहीं। तो ये बात सुन के सब कोई ट्रांसफिक्स्ड, हक्का बक्का रह गया, स्टूपिफिकेशन में सब कुछ चौंक गया, ठीक है। वो लोग एक दूसरे को देख रहे थे और ब्लिंक, आंखें ब्लिंक कर रहे थे, ठीक है। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि अरे कौन बोला ये बात, ठीक है। तो O wise prophet, it was I who spoke. तो वो बच्चा फिर से बोलता है कि प्रोफेट्स, मैंने ये शब्द बोला है, ठीक है। अब किसी के पास कोई डाउट नहीं था, सब कोई समझ गया कि ये दस दिन का बच्चा बोल पा रहा है। It was the infant. Infant का मीनिंग समझते हैं, अगर कोई भी बच्चा एक साल से कम उम्र का है तो उसको इन्फेंट बोलते हैं, ठीक है। जो कि सिर्फ दस दिन का हुआ है, उसने ये जो वर्ड्स है काफ़ी क्लियरली इनंशिएट यानी प्रोनाउंस किया है। The chief astrologer took off his spectacles, वो अपना चश्मा उतारते हैं चीफ एस्ट्रोलॉजर और काफ़ी गहराई से उस बच्चे को देखते हैं, ठीक है। वो बच्चा बोलता है कि all those who are born will one day have to die. वो बच्चा बोलता है कि हर कोई जो पैदा हुआ है एक दिन तो उसे मरना ही पड़ेगा, तो इतना सा बात जानने के लिए हम आपको क्यों बुलाते हैं, इसमें आपका प्रेडिक्शन हमें नहीं चाहिए, ठीक है। बात का दम तो हम तब मानेंगे जब आप ये बता पाए कि मैनर ऑफ दैट डेथ, वो मौत कैसे होगा, आप अगर ये बता दें तब आपका हम एस्ट्रोलॉजी को माने, ठीक है। ये बात बोलता है वो रॉयल इन्फेंट, ठीक है, in his little squeaky voice, बच्चे वाला वॉइस में वो बोलता है। द चीफ एस्ट्रोलॉजर ये बात सुन के अपना जो उंगली है अपने नाक पर रख लेता है, मतलब काफ़ी गहराई से सोचता है, वो, वो हक्का बक्का रह गया है यहाँ पे, ठीक है। वो सोचता है कि एक बच्चा जो कि मुश्किल से अभी दस दिन का हुआ है वो इतना क्लियरली बात कर पा रहा है, और सिर्फ बात ही नहीं वो इंटेलिजेंट क्वेश्चन रेज कर रहा है, अविश्वसनीय है ये चीज़, इनक्रेडिबल, ठीक है। Rather like the bulletins issued by the war office than fact. ये बात इतना अविश्वसनीय है कि सही से हजम नहीं हो रहा है। जैसे कि bulletin issued by war office, इसमें क्या होता है कि बढ़ा चढ़ा के कुछ न्यूज़ दिया जाता है, ठीक है, सच बात नहीं बताया जाता है। तो ठीक उसी तरीके से ये भी बात है, विश्वास नहीं हो रहा है, फैक्ट नहीं लग रहा है ये बात, ठीक है।
इतना देर वो सोचने के बाद चीफ एस्ट्रोलॉजर फाइनली अब क्या करता है, अपने नाक पर से अपना उंगली हटाता है, मतलब सोचना बंद हो गया, और अपने आंखों से ध्यान से उस लिटिल प्रिंस यानी the tiger king को देखता है और बोलता है कि ये प्रिंस चूंकि आवर ऑफ द बुल यानी ऋषभ राशि में पैदा हुआ है, ठीक है, इसको हिंदी में ऋषभ राशि बोलते हैं, और जो बुल है और टाइगर है ये दोनों एनिमीज होते हैं, इसीलिए इनका जो मौत है वो एक टाइगर से ही होगा, ठीक है। ही एक्सप्लेन, वो बताते हैं। तो मैनर ऑफ द डेथ जो किंग पूछे थे, इसका आंसर उस चीफ एस्ट्रोलॉजर ने क्या दिया कि ये एक टाइगर से मरेगा, टाइगर के कारण मरेगा। अब टाइगर इसको मारे जैसे भी मारे देखना है, ठीक है। You may think that crown prince Jang Jang Bahadur was thrown into a quake, earthquake का शॉर्ट फॉर्म है ये, when he heard the word tiger. तो यहाँ पे नरेटर जो है वो हम लोग को, हम रीडर्स को बोल रहे हैं कि आप रीडर्स लोग ये सोचेंगे कि ये बात सुन के जो हमारे प्रिंस है जंग जंग बहादुर, इनको तो सदमा सा लग गया होगा। अर्थक्वेक जैसे आता है तो हर चीज़ हिल डुल जाता है, तहस नहस हो जाता है, वैसे ही ये किंग भी तहस नहस हो गए होंगे, लेकिन एग्जैक्टली ये नहीं हुआ, ठीक है, ठीक इसका अपोजिट हुआ, यही चीज़ नहीं हुआ, एकदम ही नहीं घबराए वो इस बात को सुन के। उल्टा क्या हुआ, वो बच्चा क्या किया, काफ़ी डीप ग्राउल, काफ़ी गुस्से से कुछ वर्ड्स बोला। वो बोला कि लेट्स टाइगर्स बीवेयर, तो अगर ऐसा बात है कि अगर हम टाइगर से मरने वाले हैं तो टाइगर आप मेरे से बच के रहे, अब हम एक एक टाइगर को चुन चुन के मारेंगे, ऐसा बात वो बच्चा बोलता है, ठीक है। तो ये जो पूरा ऊपर का बात है, ये जो अकाउंट है, ये एक र्यूमर की तरह पूरा प्रतिबंधपुरम में फैला हुआ है, ठीक है। But with hindsight we may conclude it was based on some truth. लेकिन अभी जो हम स्टोरी पढ़ने वाले हैं तब हम समझ जाएंगे कि आ, ये जो अफवाह फैला हुआ है, र्यूमर फैला हुआ है, इसमें ज़रूर कुछ ना कुछ सच्चाई है, ठीक है। तो इतना करके पार्ट वन एंड हुआ। चलिए पार्ट टू पे आते हैं। पार्ट टू में क्या लिखा हुआ है? पार्ट टू में ये जो हमारे प्रिंस है the tiger king, ये कैसे जवान होते हैं, कैसे बड़े होते हैं, इनका पालन पोषण कैसे होता है, वो चीज़ समझेंगे हम, ठीक है। तो दिन पर दिन वो जो जंग जंग बहादुर थे प्रिंस, वो लंबे होते गए, मजबूत होते गए, ठीक है। उनके बचपन के दिनों में कोई ऐसा कुछ मिरेकल तो हुआ नहीं, सिर्फ एक ही मिरेकल हुआ था कि वो सिर्फ जब दस दिन के थे तब वो बोल पड़े थे, ठीक है। इसके अलावा और कुछ हुआ नहीं। ये जो, ये जो लड़का था, मतलब जो जंग जंग बहादुर थे, वो अंग्रेजी गाय का दूध पीते थे, ठीक है। फिर अंग्रेजी जो आया होती थी वो उन्हें पालती पोसती थी, ठीक है। फिर इनको जो पढ़ाने वाले जो ट्यूटर थे वो इंग्लिश मैन थे, अंग्रेज़ के द्वारा ही ये पढ़ते थे। वो और कुछ नहीं देखते थे, हिंदी फिल्म तो देखते ही नहीं थे, सिर्फ इंग्लिश फिल्म देखते थे, ठीक है। ठीक उसी तरीके से जैसे कि जो इंडिया के जो दूसरे स्टेट थे वहाँ के जो राजकुमार जैसे उनका पालन पोषण हुआ, ठीक उसी तरीके से इनका भी पालन पोषण हो रहा था, समझे, काफ़ी रॉयल स्टाइल में। और उस समय में हर वो चीज़ जो इंग्लिश है उसका काफ़ी हाई वैल्यू था, ठीक है, अच्छा चीज़ माना जाता था।
तो ऐसा करते करते जो हमारे किंग है, जो प्रिंस है, जो भी बोल लीजिए, ठीक है, जब छोटे हैं तो प्रिंस बोल रहे हैं, राजकुमार, किंग है तो महाराज, है कि नहीं। तो जब ये प्रिंस 20 साल के हो गए तब वो स्टेट जो था द प्रतिबंधपुरम, देखिए जब ये प्रिंस थे, जब छोटे थे तब तो इस, इनके पास इतना बुद्धि नहीं है कि ये पूरे स्टेट को चला पाए, प्रतिबंधपुरम पे रूल कर पाए, ठीक है। तब ये क्या थे, माइनर थे, है कि नहीं। तब जब ये माइनर थे तब ये प्रतिबंधपुरम स्टेट चला कौन रहा था, तो एक बॉडी होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, जिसको बोलते हैं कोर्ट ऑफ वार्ड्स, ठीक है। इसमें कुछ ज्ञानी लोग बैठते हैं और यही लोग आ, सारा इनका प्रॉपर्टी और अफेयर्स को मैनेज करते हैं, है कि नहीं। तो जब ये प्रिंस मेजर हो गए, ठीक है, जब 20 साल के हो गए, वो यहाँ पे लिखा है जब 20 साल के हो गए तो आ, वो जो स्टेट था केम इनटू हिज हैंड, अब इनके हाथों में आ गया, अब सारा अफेयर इनको मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए फिर आगे देखते हैं। लेकिन उस किंगडम में जो सभी लोगों को ये बात याद था कि वो उस एस्ट्रोलॉजर ने क्या चीज़ कहा था, ठीक है, और कई लोग इसको डिस्कस भी करने लगते थे। धीरे धीरे ये बात महाराजा के कानों तक पहुंची, the tiger king के कानों तक पहुंची कि उनका मौत एक टाइगर से ही होना है, ठीक है। तो फिर आगे लिखा है कि there were innumerable forest in the Pratibandhapuram state. Pratibandham, Pratibandhapuram राज्य में कई सारे जंगल थे, ठीक है, और उनमें टाइगर्स भी थे। और महाराजा को ये बात पता था कि उनको एक कहावत पता था कि आप अपने सेल्फ डिफेंस में आप तो एक काऊ को भी मार सकते हैं, ठीक है, खुद का बचाव करने के लिए आप किसी को भी मार सकते हैं। तो इसीलिए किसी को ये कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए कि हम अपने सेल्फ डिफेंस में क्या कर रहे हैं, एक टाइगर को मार रहे हैं, कुछ टाइगर को मारेंगे अगर, तो इसमें किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए क्योंकि हम अपने खुद के बचाव में सेल्फ डिफेंस में मार रहे हैं, ठीक है। द महाराजा स्टार्टेड आउट, तो यही रीज़न दे के महाराजा क्या करना स्टार्ट कर दिए, टाइगर हंट करना स्टार्ट कर दिए, टाइगर को मारना शुरू कर दिए, ठीक है। अब इसके ऊपर क्वेश्चन आता है एग्जाम में, आपसे पूछेंगे कि महाराजा जो ये बात बोल रही है, लॉजिक दे रहे कि आप अपने सेल्फ डिफेंस में मार सकते हैं, ये लॉजिक से आप एग्री करते हैं कि नहीं। तो देखिए ये बात से आप क्या करेंगे, पार्शियली एग्री करेंगे। ये डिपेंड करेगा उस सिचुएशन पे या फिर कॉन्टेक्स्ट पे जिस पे ये बात बोला गया है। अगर आप सिर्फ इस स्टेटमेंट को एनालाइज करें कि आप अपने सेल्फ डिफेंस में काऊ को भी मार सकते हैं, ये स्टेटमेंट अपने आप में सही है, ठीक है, कि स्पेसिफिक सिचुएशन में कभी-कभी मारना पड़ जाता है। लेकिन यहाँ पे जो Tiger King दिया है, जो महाराजा का जो सिचुएशन है वो क्या है, इनको अभी कोई टाइगर मारने तो नहीं आ रहा है, ये खुद ही जा रहा है टाइगर को मारने, जस्ट एक प्रेडि-, एस्ट्रोलॉजर के प्रेडिक्शन के बेसिस पे, ठीक है। तो यहाँ पे महाराजा का जो काम है ये उतना सही नहीं लग रहा है। यहाँ पे ज़्यादा रैशनल डिसीजन क्या होता है कि यहाँ पे जो कॉन्फ्लिक्ट दिख रहा है यहाँ पे जो विवाद दिख रहा है वो दो लोगों में है, एक है ह्यूमन जो यानी महाराजा और एक है एनिमल। तो ह्यूमन एनिमल जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको सुलझाने का एक रैशनल तरीका निकालना चाहिए था महाराजा को। रैशनल तरीका क्या होता कि वो कर सकते थे कि ये फॉरेस्ट का पूरा घेराव कर सकते थे जिससे कि कोई जानवर इधर ना आ पाए, कोई ह्यूमन्स इधर ना जा पाए। ह्यूमन एनिमल का इंटरेक्शन कम जाएगा तो ऑटोमेटिक खतरा कम जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं करके वो खुद ही जंगल में जाते हैं टाइगर को मारने, तो ये कुछ उनका काम सही नहीं लगता है, ठीक है। ऐसा कुछ आंसर देना पड़ेगा। बाकी हम वेबसाइट पर इसका डिटेल आंसर दे दिया है, वहाँ पे जाके देख लीजिएगा, ठीक है। मेन लॉजिक यही है, समझे। चलिए, तो महाराजा क्या करते हैं, अपने पहले टाइगर को किल करते हैं, बंदूक से गोली मार के उड़ा देते हैं, ठीक है। और जैसे ही वो टाइगर को उड़ाते हैं वो काफ़ी खुशी के मारे पूरा थ्रिल्ड हो जाते हैं, ठीक है, काफ़ी खुशी फील करते हैं। तो वो तुरंत बुलाते हैं उस स्टेट के एस्ट्रोलॉजर को कि आओ ज्योतिष, तुम्ही ने कहा था ना कि हम टाइगर से मरेंगे, देखो हम तो टाइगर को मार दिए, ठीक है। और उनको बुला के दिखवाते हैं कि देखो ये मरा हुआ बीस्ट यानी एनिमल को। महाराजा बोलते हैं इस एस्ट्रोलॉजर को कि अब क्या कहते हो तुम, क्या अब भी हम टाइगर से मरेंगे? तो वो एस्ट्रोलॉजर बोलता है कि योर मैजेस्टी, आप चाहे तो 99 टाइगर्स को मार लीजिए ठीक इसी तरीके से, लेकिन इतना बोल के वो रुक जाता है। तो महाराजा बोलते हैं लेकिन क्या, बिना डरे बोलो, ठीक है। तो एस्ट्रोलॉजर बोलता है आपको क्या करना है कि जो सौवा टाइगर है ना, हंड्रेड टाइगर, उससे काफ़ी केयरफुल रहना है, ठीक है। आप 99 टाइगर्स को मार लीजिए, उसमें कोई बड़ा बात नहीं है, लेकिन आपको सौवा टाइगर से बच के रहना है। तो महाराजा बोलते हैं कि क्या हो गया अगर हम सौवे टाइगर को भी मार दें? तो ये ज्योतिष बोलते हैं कि तब हम क्या करेंगे, मेरा एस्ट्रोलॉजी के ऊपर जितना भी बुक्स है उसको हम फाड़ देंगे और आग लगा देंगे। कॉन्फिडेंस देखिए इसका, ठीक है, बहुत अच्छा बात है ये। बोलता है कि इसको इतना कॉन्फिडेंस है अपना एस्ट्रोलॉजी पे कि वो बोलता है कि अगर आप सौवे टाइगर को मार देते हैं ना, तो हम क्या करेंगे, अपने ज्योतिष के ऊपर जितना भी बुक्स है उसको फाड़ के जला देंगे। एंड एंड ठीक है, बोल के रुक जाता है। तो महाराजा पूछते हैं और क्या, और क्या करोगे? तो ये ज्योतिष बोलता है कि I shall cut off my tuft, जो भी ये टिक्की है, जो बचा कचा बचा हुआ चूल है, ऐसे तो बॉल्ड है ये, ठीक है। टकलेपन को, गंजेपन को क्या बोलते हैं, बॉल्डनेस, ठीक है, B A L D N E S S. तो जो भी बचा हुआ चूल है, टफ्ट है, टिक्की है, ठीक है, ये सब काट के फेंक देंगे, अपने सिर मुड़वा लेंगे, ठीक है, और हम एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाएंगे। काफ़ी इनकोहेरेंट नोट, ऐसे शब्दों में बोले जिसके सुनाई ना दे, ये सब बात एस्ट्रोलॉजर महाराजा को बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो इतने से दूसरा पार्ट खत्म हो गया। अब आ जाइए तीसरे पार्ट पर। तो उस दिन से क्या हुआ, प्रतिबंधपुरम में सेलिब्रेशन टाइम था। क्यों? क्योंकि महाराजा ने ये एक आदेश निकाल दिया था कि कोई भी महाराजा को छोड़ के कोई भी टाइगर हंटिंग नहीं करेगा, टाइगर को कोई नहीं मारेगा। टाइगर को अगर मारना है तो वो सिर्फ कौन मारेगा? हमारे महाराजा the tiger king ही मारेंगे, ठीक है। एक प्रोक्लेमेशन जारी कर दिया गया कि अगर कोई, अगर ये पाया गया कि कोई भी टाइगर पे एक स्टोन भी फेंकता है ना, तो उसका सारा वेल्थ और प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाएगा। ये आदेश निकाल दिया गया। मतलब टाइगर को मारना है तो सिर्फ महाराजा ही मारेंगे। और महाराजा ने ये शपथ ले लिया, ये वो कर लिया कि वो बाकी मैटर्स पे तभी ध्यान देंगे जब उनका सौ टाइगर मारने का जो एम है ये पूरा हो जाएगा तब, ठीक है। तो शुरुआत शुरुआत में जो महाराजा थे अपना इस एम्बिशन में काफ़ी अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहे थे, वो हर रोज़ कुछ ना कुछ टाइगर मार रहे थे, ठीक है। और ऐसा नहीं था कि उनको कोई डेंजर फेस नहीं करना पड़ा। कई बार ऐसा भी हुआ कि वो जो गोली चलाए वो बुलेट सही से लगा नहीं, ठीक है। कई बार ऐसा हुआ कि टाइगर उनके ऊपर छलांग मार के आ गया, ठीक है, और वो टाइगर से लड़े, वो भी बेर हैंड, बेयर हैंड से, ठीक है, खाली हाथों से, निशस्त्र। फिर ईच टाइम ऐसा ही हुआ था कि महाराजा ही जीते, महाराजा ही हर बार जीत रहे थे, टाइगर को मारे जा रहे थे, ठीक है। और एक बार तो ऐसा खतरा आ गया महाराजा के ऊपर कि उनका थ्रोन, उनका गद्दी हिलने से बच गया, मतलब उनके हाथ से ये किंगडम जाने से बच गया। हुआ क्या था उस इंसिडेंट में कि एक हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर थे, ठीक है, वो प्रतिबंधपुरम विजिट किए। उनको टाइगर हंट करना काफ़ी पसंद था और इसके साथ साथ जो मरे हुए टाइगर के साथ फ़ोटो खिंचवाना ये और भी ज़्यादा पसंद था, ठीक है। तो एज यूजुअल वो उन, उन्होंने अपना चाह पेश किया कि मुझे भी प्रतिबंधपुरम में टाइगर से हंट करना है, लेकिन हमें पता है कि प्रतिबंधपुरम में महाराजा ने किसी को भी टाइगर हंटिंग से मना कर रखा है, लेकिन यहाँ पे इस British high rank British officer को टाइगर हंटिंग करना है। तो देखता है कि क्या होता है। महाराजा अपने रिजॉल्व पे फर्म रहे, ठीक है, वो हिले नहीं अपने बातों से। उन्होंने परमिशन देने से रिफ्यूज़ कर दिया, बोले कि नहीं, हमारे यहाँ पे आपको टाइगर हंटिंग करने नहीं मिलेगा, ठीक है, आप चाहे तो हम कोई दूसरा हंटिंग आपके लिए अरेंज करवा सकते हैं, आप एक सुअर का हंटिंग कर सकते हैं या फिर चूहे का हंटिंग कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो मॉस्क्यूटो का हंटिंग भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन टाइगर हंटिंग ये तो इम्पॉसिबल है। तो यहाँ पे देख रहे हैं फिर से हमें क्या मिल रहा है, satire देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो पोएट है वो काफ़ी ह्यूमरस तरीके से व्यंग्य कस रहे हैं, है कि नहीं। चलिए फिर आगे देखिए। अब वैसे हम लोग इतने बड़े हो गए कि ये सब छोटा छोटा बात में हमें हंसी आता नहीं है, ठीक है, सबसे सबसे छोटे बच्चों को हंसी आएगा इतना फालतू जोक से। चलिए आगे बढ़ते हैं।
The British officer secretary sent word to the Maharaja through the Diwan that the Durai himself did not have to kill the tiger. तो देखिए यहाँ पे ब्रिटिश ऑफिसर ने ये चाह जारी किया था, लेकिन महाराजा ने ये परमिशन देने से इनकार कर दिया। अब ये ब्रिटिश ऑफिसर का जो सेक्रेटरी, ब्रिटिश ऑफिसर जो है वो अपने सेक्रेटरी के हाथों से एक मैसेज भिजवाते हैं। वो मैसेज में लिखा हुआ है कि जो दुराई है, दुराई यानी जो ये जो ब्रिटिश ऑफिसर है, ये खुद टाइगर किल करना नहीं चाहते हैं। महाराजा चाहे तो वो खुद एक्चुअल किलिंग करे। दुराई के लिए सिर्फ इतना इंपॉर्टेंट है कि वो उस मरे हुए टाइगर के साथ अपने हाथों में गन लेके एक फ़ोटोग्राफ खिंचवा ले, उतना ही दुराई के लिए यानी इस ब्रिटिश ऑफिसर के लिए काफ़ी होगा, ठीक है। दुराई मतलब, अ, महाराजा, ठीक है, रूलर। यहाँ पे ब्रिटिश, ब्रिटिश ऑफिसर को दुराई कहा गया है, ठीक है। लेकिन जो महाराजा थे वो इस बात से भी एग्री नहीं किए। मतलब ये ब्रिटिश ऑफिसर का कहना था कि टाइगर को आप ही मारिए, महाराजा ही मारेंगे, ठीक है, लेकिन ये ब्रिटिश ऑफिसर क्या करेंगे, सिर्फ वहाँ पे खड़ा होकर हाथ में बंदूक लेके फ़ोटो खिंचवा देंगे। महाराजा को ये बात भी, ये प्रपोजल से भी, ये प्रपोजल से भी वो एग्री नहीं हुए, ठीक है। महाराजा बोलते हैं कि अगर वो इस बात, इस बार इस प्रपोजल को एग्री कर जाते हैं तो और भी जो दूसरे ब्रिटिश ऑफिसर है उनका मन में भी चाह जागेगा कि वो भी आके यहाँ पे टाइगर हंटिंग करे, तो वो किसको किसको मना करते फिरेंगे, ठीक है। इसलिए वो यहाँ पे वो हिले नहीं, इस ब्रिटिश ऑफिसर को ये परमिशन नहीं दिए। तो चूंकि यहाँ पे महाराजा ने इस ब्रिटिश ऑफिसर को अपना डिज़ायर फुलफिल करने नहीं दिया, तो महाराजा को इस बात का डर था कि कहीं उनका किंगडम ही लूज ना हो जाए, क्योंकि ये कॉलोनियल पीरियड का टाइम है, ठीक है। ब्रिटिशर लोग काफ़ी पावरफुल थे, ऐसे ऐसे महाराजा को वो लोग कभी भी चाहे तो हटा सकते हैं, ठीक है। तो ये बात से महाराजा काफ़ी टेंशन में आ गए थे कि कहीं किंगडम ना लूज़ हो जाए। तो जो महाराजा थे और महाराजा के जो एडवाइज़र जिसको दीवान बोलते हैं, ठीक है, महाराजा और दीवान, ये याद रखिएगा दीवान, ठीक है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। ये दोनों आपस में डेलिबरेशन यानी डिस्कशन करते हैं, ठीक है, इस इशू के बारे में। और सलाह मशवरा करने के बाद ये एक टेलीग्राम डिस्पैच करते हैं to the famous, to a famous British company of jewellers in Calcutta. Calcutta में एक बहुत ही, अ, बड़ा ब्रिटिश कंपनी है, ज्वेलरी शॉप है, ठीक है। तो वहाँ पे ये लोग एक चिट्ठी भिजवाते हैं और उस चिट्ठी में लिखा होता है कि आपके पास जो भी सबसे महंगा हीरे का जो रिंग है, डायमंड रिंग है, अलग-अलग डिज़ाइन के, उन सब का सैंपल आप हमारे पास भेजिए, ठीक है। महाराजा क्या करते हैं, महाराजा इस दुकान से कुछ डायमंड रिंग का सैंपल मंगवाते हैं। अब महाराजा क्या करेंगे इस डायमंड रिंग का, देखिए। तो ये जो, आ, कंपनी था ब्रिटिश कंपनी ऑफ ज्वेलर्स, ये लोग लगभग 50 रिंग बेच सैंपल भिजवाते हैं, ठीक है। तो महाराजा क्या करते हैं, उस पूरे का पूरे का लॉट को ब्रिटिश ऑफिसर का जो गुड लेडी है, इनकी जो वाइफ है, उनको भिजवा देते हैं, ठीक है।
और ये जो किंग थे, महाराजा थे और जो दीवान थे, मिनिस्टर, ये इनका ये उम्मीद था कि, ये उम्मीद था कि जो दुराई सानी है, यानी ब्रिटिश ऑफिसर का जो गुड लेडी है, यानी ब्रिटिश ऑफिसर की जो वाइफ है, ठीक है, वो क्या करेंगे कि एक या फिर दो रिंग रख के बाकी जो 48 रिंग बची है वो वापस कर देंगे। लेकिन दुराई सानी क्या करती है, पूरा का पूरा 50 रिंग ही रख लेती है अपने पास, ठीक है, और बदले में सिर्फ एक लेटर भेजती है कि thank you very much for your gift, gift के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो मतलब यहाँ पे महाराजा जो है वो खुशामद कर रहे हैं इस ब्रिटिश ऑफिसर का और उनकी वाइफ का, ताकि ये लोग इनसे इनका किंगडम ना छीन ले, समझे कि नहीं। इन्होंने इनको हंटिंग करने दिया नहीं, फोटो भी नहीं खिंचवाने दिया, तो बदले में उन्होंने ये इस तरीके से उनको खुश किया, ठीक है। फिर दो दिन बाद क्या होता है कि इस ब्रिटिश कंपनी ऑफ ज्वेलर्स से तीन लाख रुपए का बिल आता है, ठीक है। लेकिन महाराजा इस बिल चुकाने के बाद भी काफ़ी थे, क्योंकि वो सोच रहे थे कि चलो तीन लाख रुपए देकर अगर हमारा किंगडम बच रहा है, हमारे हाथों में है किंगडम, तो ये भी काफ़ी अच्छा बात है, समझे। अब आ जाइए फोर्थ पार्ट में। तो महाराजा का जो हंटिंग था वो काफ़ी सक्सेसफुली चल रहा था। दस सालों के अंदर उन्होंने लगभग सेवेंटी टाइगर्स को किल कर दिया था, और उन्हें कितना टाइगर्स किल करना है और थर्टी किल करेंगे तो उनका जो सेंचुरी है वो पूरा हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, एक unforeseen hurdle brought his mission to a standstill. एक अचानक से एक ऐसा बाधा आ गया जिससे कि उनका जो मिशन था हंड्रेड टाइगर टाइगर किल करने का, वो मिशन रुक गया। कैसा बाधा आ गया देखे ज़रा। बाधा ये था कि जो टाइगर का जो पॉपुलेशन था ना वो काफ़ी एक्सटिंक्ट, ख़त्म होने के कगार पे आ, आ चुका था। टाइगर अब मिल ही नहीं रहा था प्रतिबंधपुरम के जंगलों में, ठीक है। अब क्या पता टाइगर लोगों ने बर्थ कंट्रोल करना तो शुरू नहीं कर दिया, ये बच्चा पैदा कर ही नहीं रहे थे बोल के टाइगर अब हो ही नहीं रहा था, या फिर हो सकता था ये भी कि जो टाइगर्स थे वो हराकिरी कमिट कर रहे थे। हराकिरी का मतलब होता है सुसाइड, ठीक है, या फिर टाइगर खुद ही सुसाइड कर रहे कर रहे थे, या फिर ये भी हो सकता था कि आ, ये जो टाइगर्स थे ये स्टेट प्रतिबंधपुरम स्टेट छोड़ के भाग रहे थे क्योंकि ये टाइगर को ब्रिटिशर के हाथों में मरना ज़्यादा पसंद था। ये भी हो सकता है कि टाइगर अब मिल ही नहीं रहा था प्रतिबंधपुरम के फॉरेस्ट में। तो यहाँ पे फिर से हमारे जो राइटर है वो काफ़ी ह्यूमरस तरीके से यहाँ पे सटायर कर रहे हैं, समझे कि नहीं समझे। चलिए, एक दिन क्या होता है, महाराजा दीवान को बुलाते हैं और बोलते हैं कि दीवान साहेब, आपको क्या ये बात पता नहीं है कि अभी भी मुझे थर्टी टाइगर्स को किल करना है मेरे इस गन से। और इतना बोलते हुए अपने वो अपने गन को पॉलिश कर रहे थे, ठीक है। तो दीवान इस गन को देख के काँप उठता है, ठीक है, कांपते हुए बोलता है कि your majesty I am not a tiger, कि मैं टाइगर नहीं हूँ, मुझे मत मारिए, ठीक है।
तो किंग महाराजा बोलते हैं कि कौन बेवकूफ़ तुम्हें टाइगर बोल रहा है? तो दीवान बोलते हैं कि नहीं नहीं, मैं एक गन भी नहीं हूँ, ठीक है। तो महाराजा बोलते हैं कि नहीं, तुम टाइगर भी नहीं हो, गन भी नहीं हो, मैं तुम्हें इसलिए बुलाया हूँ, मैं तुम्हें किसी दूसरे पर्पज़ से बुलाया हूँ, ठीक है। मैं सोचा हूँ कि मैं अब शादी करूँगा, ठीक है। दीवान ये बात सुन के और भी ज़्यादा हकलाने लगता है। वो बोलता है कि योर मेजेस्टी, मेरे पास ऑलरेडी टू वाइफ्स है, अगर मैं आपसे शादी कर लूँगा तो और क्या होगा, ठीक है। तो दीवान देखिए ये अलग ही इतना नर्वस हो गया कि ये कुछ भी बोल रहा है, ठीक है। यहाँ पे महाराजा बोले कि मुझे शादी करना है, तो ये दीवान सोच लिया कि महाराजा इससे शादी करेंगे, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये बोलता है कि मेरे पास दो वाइफ ऑलरेडी है और मैं आपसे अगर शादी कर लूँगा तो मेरा तीन वाइफ हो जाएगा। इतना किंग को डिग्रेड कर दिया कि किंग को भी मतलब वाइफ के रूप में वो कंसिडर कर रहा है, ठीक है। तो don't talk nonsense, why should I marry you, what, what I want is a tiger. तो महाराजा बोलते हैं कि इतने बेवकूफ़ जैसे बात मत करो, मैं तुमसे क्यों शादी करूँगा, मुझे तो एक टाइगर चाहिए। ये बात सुन के अब जो दीवान था वो और पगला जाता है। वो बोलता है कि योर मेजेस्टी, इस बारे में एक बार दोबारा सोचिए, आपके जो पूर्वज लोगों थे उन्होंने तलवार से शादी कर लिया और अगर आप चाहें तो आप एक गन से शादी कर लीजिए, क्योंकि हमारे इस स्टेट के लिए एक Tiger King ही काफ़ी है, हमें एक टाइगर क्वीन नहीं चाहिए। मतलब यहाँ पे इस बात को कि what I want is a tiger, इस बात को दीवान ने ऐसे इंटरप्रेट कर लिया कि महाराजा जो है वो एक टाइगर से शादी करने वाले हैं। तो ये बात सुनकर महाराजा भी काफ़ी हंस पड़ते हैं कि दीवान कितना बेवकूफ़ी भरा बात कर रहा है। वो महाराजा बोलते हैं कि मैं किसी टाइगर से, किसी गन से शादी नहीं करने वाला हूँ, मैं एक लड़की से शादी करने वाला हूँ, वो फिर ह्यूमन बीइंग, इंसानी लड़की से, ठीक है। तो महाराजा यहाँ पे कुछ काम देते हैं दीवान को। वो बोलते हैं कि तुम क्या करो कि हमारे आसपास के जो स्टेट्स हैं वहाँ पे जितने भी टाइगर पॉपुलेशन है उसका डेटा इकट्ठा करो, स्टैटिस्टिक तैयार करो, ठीक है। और डेटा एक टाइगर का पॉपुलेशन इकट्ठा करने का बाद, ठीक है, मान लीजिए ये एक स्टेट में इतना टाइगर, फिर ये एक स्टेट में इतना टाइगर, फिर यहाँ पे कुछ ज़्यादा टाइगर, यहाँ पे कुछ और ज़्यादा टाइगर, ठीक है। तो टाइगर का पॉपुलेशन निकालने के बाद क्या करो, ये पता करो कि वहाँ पे कोई लड़की है कि नहीं, ठीक है, किसी रॉयल फैमिली में जिससे हम शादी कर पाए। लड़की तो होना ही चाहिए, साथ साथ उस स्टेट में ज़्यादा टाइगर पॉपुलेशन भी होना चाहिए, समझ रहे हैं। यहाँ पे महाराजा का क्या साजिश है, वो चाह रहे हैं कि ऐसे स्टेट में शादी करे जहाँ पे ज़्यादा टाइगर हो, ताकि वो वहाँ पे टाइगर हंटिंग करके जो बचा हुआ तीस टाइगर है उसको मार के अपना मिशन पूरा कर ले। तो दीवान महाराजा के इस ऑर्डर को फॉलो करते हैं, वो एक सही लड़की ढूंढ के लाते हैं, ऐसे स्टेट से ढूंढ के लाते हैं जहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ टाइगर्स थे, ठीक है। तो शादी हो जाता है। शादी होने के बाद ये जो महाराजा थे, जब भी अपने ससुर जी के घर जाते थे ना, जब भी अपने ससुर जी के घर जाते थे तो हर बार पाँच या फिर छः टाइगर मार के ही आते थे, ठीक है। काफ़ी फिर आगे देखिए, in this manner 99 tigers skin adorn the walls of the reception hall in the Pratibandapuram palace. जो प्रतिबंधपुरम पैलेस था वहाँ पे 99 टाइगर के जो स्किन्स थे उसको वॉल में सजाया कर रखा हुआ था। मतलब जो महाराजा थे उन्होंने 99 टाइगर को किल कर दिया, 99। अब कितना टाइगर बचा? अब सिर्फ एक टाइगर बचा है। और इसी एक टाइगर से उस एस्ट्रोलॉजर ने सावधानी बरतने को कहा था महाराजा को कि ये इसी के वजह से आप मरेंगे। तो देखते हैं आगे क्या होता है। आ गया फिफ्थ पार्ट, यानी जो कि है लास्ट पार्ट। इसमें लिखा हुआ है महाराजा का जो टेंशन था, एंग्जाइटी था, वो दिन पर दिन बढ़े जा रहा था। क्यों? क्योंकि अब सिर्फ एक ही टाइगर बचा हुआ था। महाराजा को बेचैनी हो रहा था कि जल्दी से इस एक टाइगर को मारा जाए और इस झंझट को ख़त्म किया जाए। ठीक है, वो दिन में दिन भर यही सब चीज़ सोचते थे, रात को इसी चीज़ का उन्हें सपना भी आता था। ठीक है, बाय दिस टाइम, और इतना टाइम होते होते जब तक और महाराजा ने 99 टाइगर्स को किल किया, इतना होते होते उनके ससुर जी के भी किंगडम में लगभग टाइगर का पॉपुलेशन काफ़ी कम गया था। ठीक है, अब टाइगर वहाँ पे भी नहीं है। लगभग ये इम्पॉसिबल हो चुका था किसी भी एक टाइगर को कहीं देख पाना। ठीक है, लेकिन सिर्फ अब एक ही तो चाहिए था। वो सिर्फ एक टाइगर को मार देते और फिर उनके अंदर कोई भी डर नहीं बचता और उसके बाद वो हंटिंग पूरा पूरी छोड़ सकते थे, वो कोई चीज़ का हंटिंग नहीं करते महाराजा। ठीक है, लेकिन यहाँ पे उन्हें इसी चीज़ से सावधान भी रहना था, क्योंकि वो चीफ एस्ट्रोलॉजर ने इसी के बारे में कहा था कि 99 टाइगर्स वो भले ही किल कर लें, लेकिन 100 टाइगर से उन्हें बी वेयर, अवेयर रहना है। ठीक है, और आफ्टर ऑल एक टाइगर जो है एक काफ़ी खतरनाक जानवर है, उनसे तो सावधान रहना ही चाहिए। लेकिन ये सवाल ये है कि ये 100 टाइगर मिलेगा कहाँ पे? ऐसा लग रहा था कि टाइगर का मिल्क मिलना ज़्यादा ईजी हो गया है जिंदा टाइगर से। ठीक है, दस महाराजा जो थे उनको टाइगर नहीं मिल रहा था तो वो काफ़ी संक इन ग्लूम, यानी काफ़ी डिप्रेस्ड हो गए थे, एक्सट्रीमली सैड फील कर रहे थे। लेकिन तुरंत ही कुछ ऐसा न्यूज़ आया जिससे कि ये ग्लूमीनेस, ये जो दुख था वो ख़त्म हुआ। न्यूज़ ये था कि उनके अपने स्टेट यानी प्रतिबंधपुरम में क्या देखने को मिला कि जो शीप, जो भेड़ का जो पॉपुलेशन है ना, वो तुरंत कम होना स्टार्ट हो गया from a hill side village. ठीक है, भेड़ का पॉपुलेशन कम हो रहा है यानी शीप को कौन खा रहा होगा, ज़रूर एक टाइगर खा रहा होगा। तो सभी को यह आशंका हुआ कि हमारे स्टेट में कोई ना कोई एक टाइगर है। तो सबसे पहले तो ये कंफर्म किया गया कि, कि क्या ये काम कादेर, खादेर मियान साहेब या फिर वीरास्वामी नायकर का तो नहीं है, क्योंकि ये दोनों ऐसे इंसान थे ना जो पूरे के पूरे शीप को निगल जाते थे। ठीक है, मतलब इंसान थे कि राक्षस थे भगवान जाने। ठीक है, पूरे के पूरे शीप को निगल जाते थे। तो सबसे पहले ये कंफर्म किया गया कि कहीं ये दोनों तो ये काम नहीं कर रहे हैं जैसे कि शीप का पॉपुलेशन कम रहा है। तो पता चला नहीं, ये दोनों नहीं कर रहे ये काम, ज़रूर ये काम श्योरली एक टाइगर का ही होगा। तो विलेजर्स दौड़ते दौड़ते पहुंचते हैं महाराजा के पास। तो महाराजा जब ये न्यूज़ सुनते हैं तो काफ़ी खुश हो जाते हैं और खुशी के मारे वो बोलते हैं कि इस पूरे स्टेट को, इस पूरे विलेज को 3 सालों के लिए टैक्स फ्री किया जाता है। महारा इनको, इन यहाँ के लोगों को कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। ठीक है, और तुरंत हंटिंग के लिए निकल जाते हैं ये न्यूज़ अनाउंस करके, समझे।
अब ये टाइगर को ढूंढना उतना आसान भी नहीं था, जल्दी मिल नहीं रहा था। ऐसा लग रहा था कि ये जो टाइगर है ये ये वैंटल यानी डेलिबरेटली जानबूझ के छिपा लिया हो अपने आप को, ताकि महाराजा का जो ये इच्छा है उसको तोड़ा जा सके, ठीक है। लेकिन महाराजा भी उतने ही डिटरमाइंड थे, वो छोड़ नहीं रहे थे। वो ये प्रण ले लिए थे कि वो टाइगर को तब तक, ये फॉरेस्ट से तब तक नहीं जाएंगे जब तक कि वो टाइगर मिल ना जाए। तो ऐसे ऐसे दिन बीतता चला गया। महाराजा का जो गुस्सा था और जो जीत था वो बढ़ते जा रहा था। महाराजा गुस्सा में आके कई सारे ऑफिसर को जॉब से भी निकाल चुके थे, ठीक है। एक दिन क्या हुआ, उनका गुस्सा चरम पे पहुंच गया, बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए। तो महाराजा क्या करते हैं, दीवान को बुलाते हैं और उनको ऑर्डर देते हैं कि अब से क्या करो, लैंड टैक्स जो है ना उसको डबल कर दो। अभी तो उन्होंने अनाउंस किया था कि तीन सालों के लिए कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, लेकिन गुस्सा के मारे अब उन्होंने क्या किया, टैक्स को डबल कर दिया, लैंड टैक्स को, ठीक है। तो दीवान बोलते हैं कि पीपल लोग इससे काफ़ी डिसकंटेंटेड, अनसेटिस्फाइड हो जाएंगे, ठीक है। और लोग जब अनसेटिस्फाइड होंगे तो हो सकता है कि जो हमारा स्टेट है वहाँ पे भी इंडियन नेशनल कांग्रेस आ जाए। उस समय आज़ादी का लड़ाई चल रहा था, ठीक है। तो महाराजा किंग बोलते हैं कि तब अगर ये स्टेट प्रतिबंधपुरम इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंडर आ गया तो तुम्हें भी अपना पोस्ट रिजाइन करना पड़ेगा, देख लो तुम्हें क्या करना है, ठीक है। मतलब इनडायरेक्टली ये किंग जो है दीवान को धमकी दे रहे हैं कि जल्दी से मुझे टाइगर दो, ठीक है। तो दीवान पूरा ये इस बात से कन्विंस हो गया कि अगर महाराजा को टाइगर अगर तुरंत नहीं मिला तो इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी कैटास्ट्रोफिक हो सकता है, यानी काफ़ी खतरनाक हो सकता है। दीवान काफ़ी टेंशन में आ चुका था, लेकिन तुरंत दीवान को, दीवान के अंदर जान में जान आया जब उसे, उसने एक टाइगर को देखा। वो टाइगर जो कि पीपल्स पार्क इन मद्रास, मद्रास में एक पार्क है जिसको बोलते हैं पीपल्स पार्क, तो इस पार्क से एक टाइगर लाके दीवान ने क्या किया, अपने घर में छिपा लिया, ठीक है। तो उस टाइगर को देख के दीवान के जान में जान आया, ठीक है, कि चलो महाराजा को यही टाइगर दे देंगे और इसी को मरवा देंगे। तो मिड नाइट में क्या करते हैं, ये दीवान और उसकी वाइफ जो कि काफ़ी एजेड थी, ठीक है, दोनों जन मिल के, मिड नाइट का समय था, मतलब पूरा टाउन सोया हुआ था। तो ये दीवान और उसकी वाइफ क्या करते हैं कि टाइगर को घसीट के, टाइगर इतना बड़ा था कि उसको घसीटना पड़ा, ठीक है, घसीट के में के घसीट के कार तक लाते हैं और कार के बैक सीट में उसको डाल देते हैं, ठीक है। दीवान खुद ही उस कार को ड्राइव करते हैं और जंगल में ले जाके उस आ, कार को रोकते हैं, ठीक है, उसी जंगल में जहाँ पे महाराजा हंटिंग कर रहे थे, ठीक है। और when they reach the forest the tiger launch is satyagraha. जैसे ही वो लोग फॉरेस्ट पहुंचते हैं तो मानो उस टाइगर ने सत्याग्रह लॉन्च कर दिया। सत्याग्रह मतलब असहयोग आंदोलन। टाइगर क्या किया, उस कार से निकलने से मना कर दिया, टाइगर उस कार से नीचे ही नहीं आ रहा है। दीवान काफ़ी बुरी तरीके से थक गया उस टाइगर को हॉल घसीट के बाहर निकालने में, ठीक है, लेकिन फाइनली वो घसीट के उसे ग्राउंड पे गिरा दिया। टाइगर इतना सुस्त था वो।
अगले दिन क्या होता है कि वही जो सेम ओल्ड टाइगर, वही बूढ़ा टाइगर मंडराते मंडराते महाराजा के ठीक सामने आ जाता है, ठीक है, और आके ऐसे खड़ा हो जाता है मानो वो रिक्वेस्ट कर रहा हो कि महाराजा कुछ मुझे आप कमांड दीजिए। तो ये देख के महाराजा काफ़ी खुश होते हैं और काफ़ी खुशी के साथ वो काफ़ी केयरफुल एम लेते हैं एट द बीस्ट, बंदूक का निशाना लगाते हैं उस जानवर पे और गोली चला देते हैं। The tiger fell in the crumpled heap, एक ढेर हो जाता है टाइगर, ठीक है। चलिए इस क्रम्पल्ड हीप के ऊपर भी क्वेश्चन आता है, कुछ इमेज दे देंगे, बोलेंगे कौन सा क्रम्पल्ड हीप है, इसका क्वेश्चन दिए है वेबसाइट पर, वो देख लीजिएगा आप, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। I have killed the hundred tiger, my vow has been fulfilled, the Maharaja was overcome with elation. Happiness के बहुत खुशी से महाराजा ये बोलते हैं कि मैंने सौवा टाइगर मार लिया, ठीक है, और मेरा जो शपथ था वो पूरा हो गया। और वो ऑर्डर देते हैं कि इस टाइगर को आप लोग जुलूस के साथ लेके आइए, ठीक है। और ये बोल के महाराजा जल्दी से जाकर अपने कार में बैठ जाते हैं। जैसे ही महाराजा चले जाते हैं ना, तो उनके जो आसपास जो हंटर्स थे वो लोग जाके थोड़ा करीब से देखते हैं उस टाइगर को, ठीक है। जाके देखते हैं कि टाइगर जो है वो अभी भी अपना आँख हिला रहा है। तो वो जो हंटर्स लोग थे उन्होंने ये बात समझ लिया कि ये टाइगर अभी तक मरा नहीं है। वो जो बुलेट था जो महाराजा ने चलाया था वो बुलेट मिस कर गया था, ठीक है। ये टाइगर तो इसलिए गिरा यहाँ पे क्रम्पल्ड हीप की तरह क्योंकि ये टाइगर उस बुलेट का आवाज़ के कारण इतना शॉक हो गया कि वो बेहोश होकर गिर गया, लेकिन मरा नहीं था, गोली उसे लगा ही नहीं। तो हंटर लोग सोचने लग गए कि अब हम क्या करें। तो उन्होंने ये बात डिसाइड किया कि महाराजा को इस बात का पता नहीं चलना चाहिए। अगर उन्हें पता चला कि उन्होंने टारगेट मिस कर दिया है तो हो सकता है कि इन लोगों का जॉब चला जाए यहाँ से, ठीक है। तो उसी में से एक हंटर्स क्या करता है, दूर से निशाना लगाता है, लगभग एक फुट से एक फुट दूरी से निशाना लगाता है और टाइगर पे गोली चला देता है, ठीक है। दिस टाइम उस, उसने मार्क मिस नहीं किया और गोली सही निशाने पे लगा और वो टाइगर मर गया, ठीक है। फिर उसके बाद जैसा कि किंग के द्वारा कमांड किया गया, कमांड दिया गया था, उस टाइगर, डेड टाइगर को जुलूस के साथ टाउन में लाया गया और टाउन से होते हुए उसे फाइनली जाके बरी दफना दिया गया और वहाँ पे एक टॉम्ब बना दिया गया, ठीक है, कब्रिस्तान। फिर अ फ्यू डेज लेटर कुछ ऐसे ही करके कुछ दिन बीत गया। अब महाराजा का एक बेटा भी था जो कि थर्ड बर्थडे सेलिब्रेट किया जाना था उसका, ठीक है, तीन साल का हो गया था। अभी तक तो महाराजा सिर्फ टाइगर में ही, टाइगर हंटिंग में ही उलझे रहते थे, लेकिन अब महाराजा के पास टाइम है अपने बेटे को भी देने के लिए, ठीक है। पहले क्या था कि महाराजा के पास कोई टाइम नहीं होता था अपने प्रिंस को देने के लिए, लेकिन अब वो अपना सारा अटेंशन अपने बच्चे को दे रहे थे। वो चाह रहे थे कि इस बच्चे को कुछ एक स्पेशल गिफ्ट दिया जाए उसके बर्थडे पे। तो महाराजा एक शॉपिंग सेंटर में जाते हैं प्रतिबंधपुरम के और हर एक दुकान में खोजते हैं, लेकिन कोई उन्हें सूटेबल गिफ्ट मिलता नहीं है। फाइनली उनका नज़र पड़ता है एक वुडन टाइगर पे, लकड़ी का बना हुआ टाइगर था एक टॉय शॉप में, ठीक है। वो बोल सोचते हैं कि यही परफेक्ट गिफ्ट हो सकता है मेरे बेटे के लिए।
उस वुडन टाइगर का ओरिजिनल कॉस्ट जो था ना वो सा, वो था सिर्फ टू आना एंड अ क्वार्टर। आना समझते हैं, आठ आना मतलब पचास पैसा, मतलब सोलह आना जो होता है ना, सोलह आना वो होता है एक रुपये के बराबर। तो यहाँ पे दो आना और एक क्वार्टर, काफ़ी कम प्राइस था उस वुडन टाइगर का, ठीक है। लेकिन शॉपकीपर ये बात जानता था कि अगर वो इतना कम दाम बोलेगा तो हो सकता है किंग गुस्सा हो जाए और उन्हें कुछ पनिशमेंट दे दे। तो इसीलिए वो जो दुकान वाला था वो क्या करता है, बोलता है कि हे महाराज, this is an extremely rare example of craftsmanship. वो बोलता है कि ये काफ़ी रेयर है, ऐसा स्किल, ऐसा कारीगरी आपको किसी भी खिलौने में नहीं देखने को मिलेगा। आपको ये काफ़ी कम दाम में हम दे रहे हैं, इसका दाम पड़ेगा आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़। देखिए दो आना जो एक रुपये के बराबर में नहीं था उसको तीन सौ रुपये में बेचता है किंग को। किंग बोलते हैं बहुत अच्छे, ठीक है, बहुत अच्छे, यही तुम्हारे राजकुमार के लिए गिफ्ट रहेगा, ठीक है। सेट द किंग, ये बोल के वो गिफ्ट अपने साथ ले जाते हैं। On that day father and son played with that tiny little wooden tiger. उस दिन बाप बेटा, मतलब जो किंग है और जो प्रिंस है, दोनों ही उस वुडन टाइगर के साथ काफ़ी अच्छा खेलते हैं। देख लीजिए ये शॉपकीपर है, ये महाराजा है। इट हैड, लेकिन वो जो वुडन टाइगर था ना, उसको काफ़ी एक अनस्किल्ड कारपेंटर ने बनाया था। उसका जो फिनिशिंग था, ऊपर का जो सरफेस था उतना स्मूथ नहीं था, उस पर ऐसे ऐसे करके लकड़ी निकला हुआ था। इस निकले हुए लकड़ी को क्या बोलते हैं, स्लाइवर। स्लाइवर एस एल आई है, इसको सिल्वर मत लिख दीजिएगा, ये गलत हो जाएगा फिर, ये स्पेलिंग सही है। तो ऐसे it surface was rough, surface rough था, टाइनी स्लाइवर्स ऑफ वुड, लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े जिसको हम लोग सरका बोलते हैं, ठीक है, वो निकला हुआ था। तो खेलते खेलते ऐसा ही एक सरका क्या होता है कि महाराजा के राइट हैंड में जाके घुस जाता है, ठीक है। तो वो अपने लेफ्ट हैंड से राइट हैंड का सरका को निकाल देते हैं और खेलना कंटिन्यू करते हैं। अगले दिन पता चलता है कि वो जो सरका उन्होंने निकाल दिया था, जो स्लाइवर ऑफ वुड निकाल दिया था, वो एक इन्फेक्शन बन चुका था महाराजा के राइट हैंड में। और चार दिनों में वो एक सपरेटिंग सोर, काफ़ी बड़ा घाव बन गया और पूरे बाहों में आर्म तक फैल गया पूरा, ठीक है। फिर मद्रास से तीन सर्जन को बुलाया गया इलाज करने के लिए कि देखो महाराज को क्या हुआ। तो ये तीनों सर्जन आपस में कंसल्टेशन करते हैं और डिसाइड करते हैं कि चलो एक ऑपरेशन करते हैं, ठीक है, काट छीट करके घाव को ठीक करते हैं। ऑपरेशन होता है, तीनों सर्जन बाहर आते हैं, ठीक है, ऑपरेशन थिएटर के, और बोलते हैं कि ऑपरेशन काफ़ी सक्सेसफुल रहा है और रिजल्ट ये मिला कि the Maharaja is dead, महाराजा जो है वो मर गए, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो है वो कॉन्ट्रास्ट शो किया गया है, एक तरफ तो सक्सेसफुल भी बोल रहे हैं और दूसरी तरफ मौत भी बोल रहे हैं, ठीक है। तो महाराजा का इस तरीके से मौत हो जाता है। In this manner the hundred tiger took its final revenge upon the tiger king. इस तरीके से जो सौवा टाइगर है वो अपना बदला लेता है Tiger King से, समझे कि नहीं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि अब भविष्य पहले जान लेना भी अच्छा नहीं होता है। महाराजा पहले ही भविष्य जान लिए और क्या मिला अंत में, पूरा ज़िंदगी टाइगर को मारते रहे मारते रहे, फाइनली टाइगर के हाथों ही मर गए। इनडायरेक्टली नहीं मरे, लेकिन हम लोग बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं उस चीफ एस्ट्रोलॉजर का जो जो प्रेडिक्शन था वो काफ़ी हद तक सही रहा, क्योंकि महाराजा मरे तो है टाइगर के कारण ही, सौवे टाइगर के कारण ही। क्या महाराजा ने सौवे टाइगर को किल किया था क्या? नहीं, ठीक है, लेकिन वो एक टाइगर से ही मरे, भले वो टाइगर वुडन टाइगर था लेकिन मरे तो टाइगर के कारण ही, समझे कि नहीं? तो यही था ये स्टोरी। तो देखिए पांचवा, पांच पार्ट दिया हुआ था ना इस स्टोरी में, एक बार जल्दी से रिकैप कर देते हैं। सबसे पहला पार्ट में तो हमने ये देखा था कि आ, इस महाराजा का क्या बैकग्राउंड है, जब छोटे थे तो दस दिन में बोल पड़े थे, एस्ट्रोलॉजर ने क्या प्रेडिक्शन किया वो हमने देखा, ठीक है। दूसरे पार्ट में हमने देखा कि उनका पालन पोषण कैसे हुआ, सिर्फ अंग्रेजी चीज़ वो यूज़ करते थे, ठीक है। और फिर आ, वो क्या करना स्टार्ट करते हैं, टाइगर को मारना शुरू करते हैं, ठीक है। फिर तीसरा पार्ट में हमने देखा कि वो उन्होंने क्या क्या स्ट्रगल फेस किया टाइगर को मारने के दौरान। कुछ स्ट्रगल तो ये था और एक स्पेसिफिक स्ट्रगल ये था ब्रिटिश ऑफिसर वाला, ठीक है। फिर उसमें उन्होंने ब्रिटिश ऑफिसर को कैसे खुश किया वो सब चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर चौथा पार्ट में हमने देखा कि वो सेवेंटी टाइगर्स तो किल कर लिए, लेकिन अब उन्हें तीस टाइगर नहीं मिल रहा था। इस तीस टाइगर को पूरा करने के लिए वो एक शादी करते हैं और वहाँ पर जाके और ट्वेंटी नाइन टाइगर्स किल कर देते हैं। अब बच गया एक टाइगर। तो उस एक टाइगर का कहानी इस लास्ट जो पांचवा है पार्ट उसमें बताया हुआ है, ठीक है। वो एक टाइगर को कैसे मारते हैं। इस एक टाइगर को लाने में दीवान का हाथ था। दीवान और उसकी वाइफ एक कार में टाइगर को ठूस के लाते हैं और जंगल में छोड़ देते हैं और फाइनली वो किंग उस टाइगर को मारते हैं, लेकिन टाइगर मरता नहीं है, बेहोश हो जाता है, फेंट होके गिर जाता है, ठीक है। तो एक हंटर होता है वही फाइनली उस टाइगर को मारता है। फिर कुछ दिन बाद जो महाराजा थे वो अपने बच्चे का थर्ड बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे होते हैं, गिफ्ट के रूप में एक वुडन टाइगर देते हैं। वुडन टाइगर काफ़ी एक अनस्किल्ड कारपेंटर ने बनाया होता है, उसका सरफेस काफ़ी रफ था, उसमें टाइनी स्लाइवर्स ऑफ वुड थे जो कि एक महाराजा के राइट हैंड में चला जाता है और वहाँ पे सोर हो जाता है, घाव हो जाता है, ठीक है, पीप वाला घाव। और इतना बड़ा इन्फेक्शन हो जाता है कि सर्जन्स उसे ऑपरेट करते हैं, ऑपरेशन करते हैं, ऑपरेशन सक्सेसफुल भी होता है, ठीक है। घाव में, उस घाव में से जो जो भी स्लाइवर्स ऑफ वुड था उसको निकाल भी देते हैं, लेकिन महाराजा मर जाते हैं। इस तरीके से स्टोरी एंड हो जाता है। तो समझे कि नहीं? उम्मीद करते हैं आपको ये पूरा स्टोरी समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा। और पूरा स्टोरी में ही हमें क्या देखने को मिला है, satire देखने को मिला है, समझे कि नहीं? चलिए, तो इस बात को आप याद रखिएगा। इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है वो आपको मेरे वेबसाइट पर मिल जाएगा। आपको बता ही दिए, वेबसाइट पर जाके या फिर गूगल में सर्च करके चैप्टर का नाम लिखिएगा, ठीक है, the tiger king important question by CBSE guidance आपको मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। और चैनल पे और भी वीडियोज़ हैं इंग्लिश के और इकोनॉमिक्स के, आप वो अगर आप चाहे तो उसको भी देख सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा, ठीक है। चलिए एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा, कोई डाउट कन्फ्यूजन है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.